नमस्कार दोस्तों, India की बात में आप सबका स्वागत है। आज जिन तीन अहम मुद्दों पे हम चर्चा करने जा रहे हैं उस पे बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं मुकुल सरल और अदिति। आप सबका न्यूज़ क्लिक में स्वागत है। जिस तरह से घटनाएं हो रही हैं और जिस तरह से जमानत मिलती है और फिर जमानत पर रोक लगती है, वह दोनों ही बहुत दिलचस्प है। सबसे पहला मुद्दा है दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को मिली जमानत और फिर तुरंत हाई कोर्ट ने लगाई इस पर रोक। क्या है पीछे का खेल, क्या है ED का खेल और क्यों निचली अदालत ने जो फैसला सुनाया वह बहुत अहम है। पहला मुद्दा यह रहेगा चर्चा के लिए। और दूसरा मुद्दा जिसने पूरे देश को मत रखा है, एजुकेशन सिस्टम का जो हिस्टोरिक कोलैप्स है, पूरी तरह से जो गिरा है एजुकेशन सिस्टम, पेपर लीक, पैसे का घोटाला, नेट से लेकर नीट तक। जी हां, मैं जानबूझकर बोल रही हूं नेट से लेकर नीट तक, क्योंकि नेट अभी हुआ और जिस तरह से परीक्षाएं रद्द हुई, सीबीआई इंक्वायरी हुई, उस तरह से नीट यूजी घोटाला यानी मेडिकल दाखिले में जिस तरह से 23 लाख बच्चों का भविष्य चौपट हो रहा है, अधर में लटका है, और सरकार है कि सुनने को तैयार नहीं, कोई हाई लेवल इंक्वायरी अभी तक नहीं है। आखिर किसे बचा रहा है मोदी सरकार का पूरा का पूरा तंत्र? और तीसरा मुद्दा है ट्रेन हादसा। हम सब ने देखा कि जिस तरह से ट्रेन हादसा हुआ पश्चिम बंगाल में, किस तरह से मालगाड़ी भिड़ी एक एक्सप्रेस ट्रेन से, और देखिए जिस तरह से सारा का सारा जिम्मा, सारा का सारा दोष डालने की कोशिश हो रही है लोको पायलट पर, और बताया जा रहा है कि ये ह्यूमन एरर है। सारा सिस्टम बचाना चाह रहा है द ग्रेट रेल मंत्री जी को। उसके पीछे खेल क्या है, इस पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम चलेंगे सबसे बड़ी खबर की तरफ कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को राउस एवेन्यू कोर्ट ने जिस तरह से, जिस आधार पर जमानत दी, बहुत साफ साफ शब्दों में कहा कि ईडी टाइम बार्गेन करने का खेल खेल रही है, बहुत ज्यादा सबूत नहीं है, बहुत कड़ा ऑब्जर्वेशन है राउस एवेन्यू कोर्ट का। लेकिन जिस तरह से हम जानते हैं, ईडी पहुंची हाई कोर्ट और हाई कोर्ट ने जमानत पर रोक लगा दी है जब तक सुनवाई चल रही है तब तक। लेकिन जो ऑब्जर्वेशन है वो बहुत स्ट्रांग है। इस पर क्या है पंच, मुकुल बताएंगे हमको।
हाँ भाषा, मेरा मानना है कि ईडी जो है, मुझे लग रहा है कि वो न्याय के लिए नहीं लड़ रही है, बल्कि कोई बदले की भावना से लड़ रही है। और मामले के खुलासे से ज्यादा केजरीवाल को जेल में रखना उसका मकसद लग रहा है। और ये मकसद क्यों है, ये सब जानते हैं कि उसके पीछे कौन है, वो है बीजेपी सरकार।
अदिति, क्या है इस पे आपका पंच?
मेरा मानना ये है कि ये पूरा केस है, इसमें राजनीति की बू आ रही है और अब जो ऑर्डर निचले कोर्ट का अप, अपलोड हुआ है उससे साफ जाहिर है कि ईडी जो है वो पूरी तरह से राजनीतिक खेल खेल रही है। क्या है आपका पंच भाषा?
अदिति, मैं आपकी बात से सहमत हूँ, लेकिन साथ ही साथ जो आशंकाएँ जताई जा रही हैं कि किस तरह से कोर्ट कब क्या एक्ट करेंगे, उसमें हाई कोर्ट पर जिस तरह से निगाहें टिकी हैं वह बहुत अहम है। लेकिन राउस एवेन्यू कोर्ट का जो ऑब्जर्वेशन है, जिस आधार पर जमानत दी और जिस तरह से दो टूक शब्दों में उन्होंने कहा है कि ईडी के रोल पर, गवाहों के रोल पर, मनी ट्रेल पर, वह उसे ओवर रूल करना शायद मुश्किल होगा, ऐसा मेरा मानना है। अदिति, जो दिखाई दे रहा है, जिस तरह से अरविंद केजरीवाल, उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया, इसलिए वो आज की तारीख में भी देश की राजधानी दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। दूसरी तरफ हेमंत सोरेन भी हैं, वह झारखंड के मुख्यमंत्री थे, बाद में उन्होंने इस्तीफा दिया, वो भी अभी जेल में है और उनकी तो जमानत पर अभी तक कोई बात ही नहीं हुई, पूरा चुनाव निकल गया, उन्हें जमानत नहीं मिली। ये जो मुकुल कह रहे हैं और आप कह रहे हैं कि एक बदले की भावना से ईडी चल रही है, इसमें अदालतें क्यों नहीं हस्तक्षेप करती हुई दिखाई दे रही हैं?
यही एक बहुत बड़ा सवाल है हमारे जस्टिस सिस्टम पर कि क्यों नहीं अदालतें दिखाई दे रही हैं। और मैं ये नहीं कहूँगी कि सारी अदालतें हैं, मतलब देखिए ये कल का जो ईडी का ऑर्डर आया राउज एवेन्यू कोर्ट का, एक बहुत बढ़िया ऑर्डर आया है कि इतने समय से ईडी जो है वो खींचे जा रही है, कोई एविडेंस जैसे आपने कहा कोई मनी ट्रेल नहीं है। मुझे लगता है इसके पीछे पूरा यही कारण है। देखिए मनीष सिसोदिया के बारे में वो तो बहुत ही ब्लेटेंट है, मतलब वहां पे तो ऊपर की अदालत बोल चुकी है कि कोई एविडेंस नहीं है, लेकिन एक साल से ज्यादा हो गया है। हेमंत सोरेन के साथ भी वही हो रहा है। तो ये पूरी तरह से एक राजनीतिक खेल है चुनावों को ध्यान में रखते हुए।
आ, मुकुल, जिस तरह से कल ईडी ने 48 घंटे मांगे थे राउस एवेन्यू कोर्ट से, कहा था कि हमें 48 घंटे दे दीजिए और फिर उसके बाद आप डिसाइड कीजिए, लेकिन राउस एवेन्यू कोर्ट ने सीधे सीधे नकार दिया और उन्होंने कहा कि नहीं, हम आपकी बात नहीं सुनने जा रहे हैं। लेकिन हाई कोर्ट ने जमानत पर रोक लगा दी अभी। तो ये एक जो दिखाई दे रहा है कि एक कोर्ट सुनने को भी तैयार नहीं, 48 घंटे देने को तैयार नहीं, और वहीं हाई कोर्ट के बारे में जो कयास कल से चल रहा था, मैं खाली कयास की बात कर रही हूँ कि सबको लग रहा था कि नहीं, ईडी की बात नकार नहीं पाएगा हाई कोर्ट।
हाँ, तो ये पर ईडी की बात देखिए, जब अंतरिम जमानत मिली तब भी यही सब ईडी था, अब नियमित जमानत की बात आई तो ईडी का अपना मुझे लगता है कि कोई अपना रोल या अस्तित्व नहीं है। ईडी का मास्टर जो है सब जानते ही हैं कि ईडी का मास्टर कौन है। मैं यहाँ जो आपने पहले बहुत महत्वपूर्ण बात बताई थी उस पर दर्शकों का ध्यान दिलाना चाहूंगा कि तीन मॉडल मुझे दिख रहे हैं, चाहे वो कानून के एतबार से देखें, न्यायिक प्रक्रिया के एतबार से देखें। एक है अरविंद केजरीवाल का, इसमें हम ये भी ध्यान रखें उन्हें अंतरिम जमानत मिली फिर नियमित जमानत मिली, यानी एक मॉडल ये है।
एक मॉडल है हेमंत सोरेन का, झारखंड के जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, बिल्कुल उसी दिन उन्होंने इस्तीफा दिया, उनकी जमानत पर भी बात नहीं हो पा रही है, जमानत मिलना तो दूर है। एक तीसरा मॉडल है जो है येदियुरप्पा का, उन पर पॉक्सो एक्ट में आ, मामला दर्ज है, लेकिन उनकी गिरफ्तारी पर भी रोक लग जाती है। एक आदमी की गिरफ्तारी पर, ये तो पूर्व मुख्यमंत्री है, कहाँ जाएँगे इनसे आप बातचीत भी।
और जो शब्द और जो शब्द
जबकि बहुत
हाँ हाँ, मतलब ऐरा गैरा नहीं है।
इस्तेमाल होता है हंकी डंकी नहीं है। हाँ। ऐरा गहरा नथु खैरा नहीं है।
तो एक में गिरफ्तारी पर भी रोक है, एक में जमानत पर भी बात नहीं हो रही, एक पर दो दो बार जमानत भी है। तो ये सब भी हमें देखना होगा और इसमें सुप्रीम कोर्ट जैसे उसको एक एक गाइडलाइन देनी चाहिए कि इस तरह के केस को कैसे देखा जाए, कैसे समझा जाए।
जी।
क्योंकि मुझे एक चीज़ और दिखाई दे रही है कि अब ये सब चीज़ें अदालत के जो फैसले आते हैं, ऐसा नहीं है कि उन पे बात नहीं होती। पिछले दस सालों में ये परिवर्तन आया है अदिति, हम बतौर पत्रकार भी ये महसूस कर रहे हैं कि पहले अदालत के फैसले क्रिटिसाइज करने, क्वेश्चन करने से पहले लोगों में एक बड़ा डर रहता था। लेकिन अब तो देखिए कि जो अदालत के फैसले हैं उन पर बातचीत फैसले आने से पहले ही होने लग जाती है कि भाई ये फैसला इस तरफ़ जाएगा, ये फैसला इस तरफ़ जाएगा। जैसे राउस एवेन्यू कोर्ट का जो पूरा का पूरा फैसला था उसने सबको अचंभित कर दिया। किसी को लग ही नहीं रहा था कि इतना स्ट्रांग और जो ऑर्डर आया है अब अपलोड हुआ है। यहाँ पर एक और अहम बात है कि हाईकोर्ट ने बिना ऑर्डर अपलोड हुए इस जमानत पर क्योंकि ये रेगुलर जमानत थी उस पर रोक लगा दी। उस पर भी तमाम लोग बोल रहे हैं कि ये भी बड़ा अप्रत्याशित है। तमाम लोगों के मैं देख रही थी एक्स प्लेटफॉर्म पे जो वकील हैं अभिषेक मनु सिंघवी से लेके तमाम लोग वो कह रहे हैं कि ये बड़ा अप्रत्याशित है कि कम से कम फैसला तो वो देख लेते कि क्या था, किस आधार पे जमानत दी है।
इसीलिए तो मैं कह रही हूँ कि ये राजनीति से प्रेरित लग रहा है कि आप अभी तक ऑर्डर अपलोड नहीं हुआ है, आपके हाथ में ऑर्डर मिला नहीं है और आपने स्टे ले लिया उनके बेल के ऊपर। और दूसरी बात जो आप कह रही हैं ना कि लोग आजकल खुले तौर पे अदालतों का, तो देखिए चीफ जस्टिस अपने आप ही कितनी बार बोल चुके हैं, कोई टाइम फ्रेम नहीं है, अंतहीन केसेस चले जा रहे हैं जहाँ आपके पास एविडेंस नहीं है, आप एविडेंस पेश नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन अंतहीन लोगों को आपने कस्टडी में रखा हुआ है।
हम्म।
तो इस पे मुझे लगता है कि कहीं कुछ ऐसा होना चाहिए कि ये तो अदालतों को देखना चाहिए, कोई एक टाइम फ्रेम होना चाहिए, खासकर पॉलिटिकल प्रिजनर्स।
लेकिन ना, लेकिन मुकुल आप जो कह रहे हैं और जो हमें दिखाई दे रहा है तीन मॉडल, लेकिन सवाल है कि येदियुरप्पा तो हंकी डंकी नहीं है, अरविंद केजरीवाल हैं, और अरविंद केजरीवाल से सबसे ज़्यादा जो देश का इकलौता उस समय जब गिरफ़्तार हुए थे, इकलौते आदिवासी मुख्यमंत्री थे, आ, उनको जिस तरह से गिरफ़्तार किया गया और सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई तक नहीं की उनके जमानत में, उनको कहा बैक टू पवेलियन जाइए आप।
<laughs> और हेमंत सोरेन है मुख्यमंत्री जी।
तो कानून एक, लेकिन उसके तीन तीन रंग, तो ये बड़ा एक बड़ा, बड़ी विडंबना दिखाई दे रही है।
हाँ तो यही है कि कानून एक लेकिन रवैये अलग अलग हैं। और विश्वसनीयता की जहाँ आपने बात की थी, मैं उसमें भी हस्तक्षेप कर दूँ कि एक तो विश्वसनीयता यही कि जिस तरह के कोर्ट के फैसले लोअर कोर्ट के, हाई कोर्ट या हाई कोर्ट के फैसले वो सुप्रीम कोर्ट बदलता है और बिल्कुल 180 डिग्री में चेंज हो जाते हैं तो खुद क्वेश्चन उठते हैं।
बदलता है।
और विश्वसनीयता में इस मोदी दौर में लगातार हर संस्थान की विश्वसनीयता पर कमी आई है। लेकिन बात भी हो रही है, क्यों? क्योंकि चंद्रचूड़ जी जब से आए हैं तो एक विश्वसनीयता बढ़ी भी है। उन्होंने खुद भी कहा है कि आलोचना हमें स्वीकार करनी चाहिए।
स्वीकार करना।
तो न्यायिक प्रक्रिया की आलोचना होनी चाहिए, भले ही फैसले पर इफ़ नो बट आप उस तरह से ना लगाएँ, लेकिन न्यायिक प्रक्रिया की और उस पर समालोचना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल सही कहा कि विश्वसनीयता का सवाल है, सबसे बड़ा सवाल विश्वसनीयता को लेकर, क्रेडिबिलिटी को लेकर, इंटीग्रिटी को लेकर है इस समय एजुकेशन सिस्टम पे। और निशाने पर सिर्फ और सिर्फ देश के शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ही नहीं, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी हैं, क्योंकि इन दोनों की तरफ से अभी तक चाहे वो नीट यूजीसी का मामला हो या नेट का मामला हो, इनमें जो स्कैम हुआ है इस पर जवाबदेही तय नहीं हुई है। इस पर क्या है पंच, बताएँगी अदिति।
भाषा, मेरा इस पर पंच ये है कि प्रधानमंत्री परीक्षा पे चर्चा करते हैं, लेकिन उनकी एनटीए एक सेंट्रलाइज्ड एग्ज़ाम जो है उसको ठीक से कंडक्ट नहीं कर पा रही है। ये एनटीए का टोटल फेलियर है और मेरे हिसाब से नीट को भी नेट की तरह कैंसिल करना चाहिए।
मुकुल, क्या है इस पे आपका पंच?
मेरा साफ़ मानना है बादशाह कि चाहे प्रोफेसर बनने की प्रक्रिया है, चाहे डॉक्टर बनने की प्रक्रिया है, ये इतने महत्वपूर्ण हमारे यहाँ के पद हैं। इनके लिए जब ऐसी परीक्षा हो रही है तो मुझे लगता है कि इस पर चर्चा भी प्रधानमंत्री को अब मन की बात करने जा रहे हैं, करनी चाहिए, लेकिन उनका संदेश साफ़ है कि योग करिए और राहत में रहिए। भाषा, इस पर क्या है आपका पंच?
देखिए, मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि यहाँ पर 33 लाख बच्चों का भविष्य संकट में है और उनसे जुड़े कितने परिवार हैं यह भी हम अंदाजा लगा सकते हैं। और ऐसे में देश के शिक्षा मंत्री जिस तरह से ग्रीन चिट दे रहे हैं एनटीए को, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को, वह अपने आप में संदेह पैदा करता है। और प्रधानमंत्री इस पर एड्रेस करने के बजाय श्रीनगर जाकर वहाँ पर योग का आसन कर रहे हैं, जबकि उनको इस समय शिक्षा का आसन करना चाहिए था। लेकिन पूरी तरह से एक आपराधिक चुप्पी बरकरार है जो खतरनाक है। मुकुल, जो दिखाई दे रहा है कि इसमें पूरी तरह से कोशिश हो रही है लीपा पोती की। आज की तारीख में जिस तरह से नीट यूजीसी यानी जो मेडिकल दाखिले में लेकर इतने बड़े पैमाने पर हंगामा है, जब हम बात कर रहे हैं सड़कों पे लोग उतरे हुए हैं, घमासान मचा हुआ है, और ये छात्रों की बदौलत है कि यह मुद्दा यहाँ तक पहुँचा है। और यहाँ मैं जिक्र करना चाहूँगी राहुल गांधी का। राहुल गांधी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें दो शब्दों में उन्होंने साफ कहा, paper leak is anti national.
दूसरा उन्होंने कहा कि मोदी जी के अंदर वह साइकोलॉजिकल शक्ति नहीं है कि इस संकट से वो उबर सके, हम डिजास्टर पे हैं। क्या कहना चाहेंगे आप?
नहीं, यही है कि इस सरकार में ये बड़ा मज़ाक दिख रहा है कि इस सरकार में और सब दोषी होते हैं, सरकार का कोई इसमें जवाबदेही नहीं होती। चाहे वो नीट परीक्षा हुई, चाहे वो नेट परीक्षा हुई, एनटीए पर ही सवाल है और उसमें कह रहे हैं कि सुधार की ज़रूरत है, जबकि उसे भंग करने की ज़रूरत है ऐसे उसमें। लेकिन उस पर कोई बात नहीं होती, इधर उधर लीपा पोती, यहाँ ये नहीं हुआ, हाँ कुछ अनियमितताएँ हुई हैं, हाँ ये है। अब कैसे नेट का पेपर कैसे एकदम से कैंसिल कर दिया गया? उन्हें लगा कि नीट की तरह इसका मामला भी बहुत बढ़ेगा और ये बहुत बड़ा एक घमासान हो जाएगा, एक बड़ा फेलियर। तो उन्होंने एकदम से ये काम किया, लेकिन नीट पर अभी फंसे हुए हैं वो कि लग रहा था कि ये प्रतिष्ठा का प्रश्न उन्होंने बना लिया था कि कोई ऐसी वो नहीं हुई है, तो वो उसे बचा रहे हैं अभी भी। पर मुझे लगता है कि बच्चों के भविष्य को ध्यान में रखते हुए कि नीट की परीक्षा भी कैंसिल होनी चाहिए, दोबारा होनी चाहिए।
चार जून से लेकर जून खत्म होने को आ गया अदिति, अभी तक एक high level inquiry NEET UG में क्या हुआ इसे लेकर मोदी सरकार नहीं कर पाई। और जो चीज सामने आ रही जिसे राहुल गांधी ने भी कहा कि इसके एपिक सेंटर भाजपा शासित राज्य हैं, जहाँ पर वो तय कर बताते हैं कि मध्य प्रदेश है, गुजरात है, उत्तर प्रदेश है, बिहार का इंसिडेंट हमारे सामने आया ही आया है और कहते हैं कि देश भर में व्यापम हो रहा है। और ये पेपर लीक इतना रैम्पेंट है, मतलब इतना ज्यादा है, हर परीक्षा इस बार यूपी में जो इतनी भीषण गति हुई है बीजेपी की, उसमें भी लोग बता रहे हैं कि लोग परेशान थे, लेकिन तब भी क्यों बचाना, कौन है जिनको बचाने की कोशिश हो रही है?
मुझे लगता है भाषा ये खुद ही अपने डिसीज़न को बचा रहे हैं, क्योंकि जब एनटीए बना था तब भी पूरे एजुकेशन सेक्टर में जैसे कहते हैं छात्र, टीचर्स सबने उसे अपोज किया था ये सेंट्रलाइज सिस्टम। स्टेट्स पहले अपने अपना वो रन करते थे। आपने देखा तमिलनाडु तो शुरू से अपोज कर रहे हैं नीट को, सीबीएसई सेंट्रलाइज्ड एग्ज़ाम कर, करती थी।
जी
अभी मैंने आ, कुछ ए, एक एक्सपर्ट ने व्यू दिया है कि जो जो चौदह मेंबर की गवर्निंग बॉडी है एनटीए की, उसमें से बारह मेंबर जो है वो टेक्निकल एजुकेशन से संबंध रखते हैं, उनका कोई सेंट्रलाइज्ड एग्ज़ाम का कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है।
जी।
तो एनटीए को खुद ही देखना चाहिए कि क्या वो काबिल हैं। मेरे ख्याल से तो सरकार को स्क्रैप कर देना चाहिए एनटीए को। पहले भी ये सिस्टम चल रहा था, स्टेट्स भी उसमें रोल प्ले कर रहे थे, वही होना चाहिए।
आखिरी चीज जो बहुत साफ दिखाई दे रही है कि जो 25 जून से शुरू हो रहा है पहला सत्र, वह इस हंगामे की भेंट चढ़ने जा रहा है। विपक्ष ने बिल्कुल साफ कह दिया है कि छात्रों का भविष्य प्राथमिकता है और वह सरकार को कटघरे में खड़ा करेंगे। लेकिन मोदी जी के पास आपको क्या लगता है क्या डिफेंस होगा?
नहीं, मोदी जी ने तो, मोदी जी के लिए तो कहा जाता है कि मोदी सरकार में इस्तीफे नहीं होते, कोई क्वेश्चन नहीं होता, कोई जवाब नहीं होता। मैं कह रहा हूं कि पूरा एजुकेशन ही सिस्टम जिस तरह से मोदी सरकार लेकर आई है, चाहे वो नई शिक्षा नीति थी उस पर सवाल है, लगातार आंदोलन है, उस पर कोई सुनवाई नहीं है। जिस तरह से सिलेबस बदला जा रहा है, जिस तरह के सब्जेक्ट से हटाई जा रही हैं चीज़ें, वो सब क्वेश्चन में है। ये पेपर, ये क्वेश्चन में है, रोज़गार तो मिल ही नहीं रहा, जब पेपर नहीं है, कुछ नहीं है, तो यानी पूरा कलप्स कर गया है मामला, लेकिन वो जवाबदेही मानने को तैयार नहीं है और वो गर्व से कहते हैं कि हमारे यहाँ ना कोई इस्तीफा होता है, ना कोई जवाबदेही होती है, ना कोई ज़िम्मेदारी होती है।
लेकिन आदित्य, डिजास्टर पे तो बैठे हुए हैं हम। मैं सिर्फ़ छात्रों को नहीं कह रही हूँ, क्योंकि हम बतौर नागरिक और बतौर इंडियन सिटीजन हम एक डिजास्टर को होता हुआ देख रहे हैं अपनी आँखों के आगे। इस डिजास्टर को बचाने के लिए आपको क्या लगता है कि संसद में कोई हस्तक्षेप हो पाएगा?
मुझे लगता है एक सशक्त ऑपोजिशन इस बार आया है और जिस तरह से वो लोग ये ले रहे हैं, ये ज़रूर एक मुद्दा बनेगा और इतने सारे छात्रों का भविष्य भविष्य है, करोड़ों या लाखों रुपए एनटीए ने कलेक्ट किए होंगे एप्लीकेशन फ़ीस वेरियस एग्ज़ाम से, कुछ तो जवाबदेही होनी चाहिए। पार्लियामेंट को
और नहीं, ये
एक एक
जवाब मुझे लगता होगा।
240 जो आए हैं, एक मिनट एक मिनट, जी।
एक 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 मिनट एक मिनट एक मिनट, मैं एक त्वरित टिप्पणी आप दोनों की चाहूँगी। एनटीए को बचाकर दरअसल धर्मेंद्र प्रधान और मोदी तंत्र किसे बचा रहे हैं मुकुल, आपकी निगाह में क्या?
वो अपने आप को बचा रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि हमारी कोई हमारी गलतियाँ नहीं हैं।
बिल्कुल।
मैं ये भी कहना चाह रहा था कि जो 240 आई हैं, बीजेपी को बहुमत नहीं मिला है, ये भी एक जनमत जनादेश है। इन चीज़ों को मान नहीं रहे लोग, लगातार चाहे वो अग्निवीर लेकर आए, जो भी योजनाएँ लेकर आ रहे हैं, सब पे क्वेश्चन है और सब परेशान है, लेकिन वो अब भी ये मानने को तैयार नहीं कि हमारी तरफ़ से कोई कमी हुई है।
आपकी आपकी क्या त्वरित टिप्पणी, किसको बचा रहे हैं, ऐसा कौन बड़ा है?
मैं मुकुल जी से अग्री करती हूँ कि वो खुद के खुद के डिसीजंस को बचा रहे हैं और कुछ नहीं है। अपने जो उन्होंने गलत डिसीजंस लिए हैं उन्हीं को बचा रहे हैं, उसी को छुपा।
उन्होंने चुनावी बॉन्ड पर भी अपने को कहा कि ये तो हमारा सक्सेसर है, जबकि वो उनका विफलता थी, वो हर चीज़ में बचा रहे हैं अपने आप को।
हाँ।
तो एक बात बहुत साफ़ है कि इस मामले में संसद का सत्र हंगामे खेज रहेगा और राहुल गांधी ने एजेंडा बिल्कुल सेट कर दिया है। साथ ही साथ उन्होंने यह भी कहा कि आरएसएस इससे जुड़ा हुआ है और इसलिए इतने बड़े पैमाने पर इस तरह की दलाली हो रही है शिक्षा पूरे सिस्टम में। इसी मुद्दे से जुड़ा हुआ है तीसरा मुद्दा कि अकाउंटेबिलिटी क्या होगी। देश और दुनिया ने देखा कि भारत में एक और ट्रेन हादसा हुआ और इस बार भी पूरी कोशिश हो रही है कि उसे ह्यूमन एरर यानी जो लोको पायलट है उसके कंधे मर, मर दिया जाए, क्योंकि वह अब ज़िंदा नहीं है अपने को डिफेंड करने के लिए। मैं यहाँ चर्चा कर रही हूँ पश्चिम बंगाल में हुई ट्रेन हादसे की, जिसमें मारे गए दस लोग और उसके बाद पूरा सिस्टम आ गया डैमेज कंट्रोल पे। साफ साफ दिखाई दे रहा है कि रेल मंत्री पूरी ज़िम्मेदारी से बच रहे हैं, कहीं से कोई जवाबदेही नहीं है। इस पर क्या है पंच, बताएँगी अदिति।
भाषा, इस पर मेरा पंच ये है कि मोदी सरकार की रेलवे पर कितनी प्रायोरिटी है, ये इस चीज से पता चल रहा है कि एक इंसान के ऊपर तीन तीन इतनी जरूरी मंत्रालय थोपे गए हैं। रेलवे को एक एक इंसान मिलना चाहिए क्योंकि ये इतना बड़ा एक महकमा है जिसको ध्यान देने की जरूरत है।
मुकुल, क्या है इस पे आपका पंच?
इस पर मेरा साफ मानना है कि केवल एक हादसे का मामला नहीं है, हादसे दर हादसे हो रहे हैं, लेकिन कोई ज़िम्मेदारी नहीं ले रहा है, सिस्टम का फेलियर है और इसे मानना चाहिए। ये सरकार कंटिन्यूटी में है, ये नहीं कि अभी आई है तो हमें कुछ समय देना चाहिए। लगातार इस पर इस तरह की चीजें हो रही हैं तो इस पर एक जवाबदेही तय होनी चाहिए। भाषा, इस पर क्या है आपका पंच?
मेरा साफ़ मानना है कि इसकी ज़िम्मेदारी रेल मंत्री की बनती है। अश्विनी वैष्णव को ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए क्योंकि वह रेल के रील मंत्री हैं। हर एक्सीडेंट पर अपनी रील भी जारी करते हैं। और साथ ही साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हर नई ट्रेन को हरी झंडी दिलाते हैं, लेकिन जब इस तरह के हादसे होते हैं तब लोको पायलट जो मारा जा चुके हैं उनके ऊपर ही सारा दोष मरने की साजिश होती है, जो कि नाइंसाफी है। क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो हम इन एक्सीडेंट से कुछ भी सीखते नहीं, कुछ भी सुधार नहीं करते, यात्रियों को छोड़ देते हैं मरने के लिए राम भरोसे। मुकुल, जो एक बात साफ़ दिखाई दे रही है, चाहे बालासोर का एक्सीडेंट हो जो पहले हुआ, चाहे ये हो या आंध्र प्रदेश का हादसा, तीन बड़े हादसे हाल में हुए हैं। इन तीनों हादसों में साफ़ साफ़ दिखाई दिया है कि जो सिस्टमेटिक फेलियर है, सिस्टम फेल हुआ, आपका सिग्नल सिस्टम फेल हुआ और आपने जो दावे किए थे वो सारे दावे धरे रह गए। जब हादसा हो जाता है तो बताते हैं कि नहीं जी कवच सिस्टम नहीं लागू हो पाया, कवच सिस्टम सिर्फ़ 1500 किलोमीटर पर लागू है, बाकी पर क्यों नहीं हुआ? कोई ना सवाल पूछता है, कोई ये भी सवाल नहीं पूछता कि वंदे भारत आप क्यों जारी कर रहे हैं जिसके एक रैक पर, मैं ध्यान देना चाहूँगी तमाम दर्शकों को, एक रैक जो उसका बनता है वंदे भारत का 115 करोड़ उसकी लागत आती है। तो प्रायोरिटी बहुत साफ़ है मुकुल।
हाँ, तो प्रायोरिटी की जहाँ तक बात है, देखिए रेलवे उनकी प्रायोरिटी में नहीं है। उन्हें कुछ ट्रेन चलानी है, वो भी प्राइवेटाइजेशन की तरफ ही बढ़ना है। वंदे भारत हो गई, अब उन्होंने बुलेट ट्रेन का नारा दिया था, उसका तो खैर कोई अता पता नहीं। लेकिन जहाँ तक प्राथमिकता की बात है, आप देखिए कि एक रेल बजट आता था, दर्शकों को याद होगा, लेकिन उन्होंने उसे भी आम बजट में समाहित कर दिया। यानी एक बजट जिस पर रेल पर कुछ चर्चा हो पाती थी, उसकी सेफ्टी पर, उसकी परिचालन पर, लेकिन अब उस पर भी बात होना बंद हो गई है। तो ये उनकी प्राथमिकताएँ हैं कि वो रेल बजट भी स्वीकार नहीं कर पाए और उन्होंने उसे बिल्कुल डाइल्यूट कर दिया। और उनकी ये जो एक आम आदमी की सवारी कहा जाता था रेल, लेकिन अब ये बिल्कुल वीआईपी बनाई जा रही है। आम आदमी के स्लीपर कोच कम हो रहे हैं, जनरल कोच कम हो रहे हैं, मरने वाले वही होते हैं जबकि, और इस तरह के एक्सीडेंट पे उन्हें छोड़ दिया जाता है। लोको पायलट है, स्टेशन मास्टर है, लेकिन अपनी ज़िम्मेदारी नहीं है, ना शिक्षा में शिक्षा मंत्री की है, ना रेल में रेल मंत्री की है।
जी।
यानी सरकार में किसी की ज़िम्मेदारी नहीं है।
बिल्कुल साफ़ है, हाँ हाँ बिल्कुल साफ़ है अदिति।
आ, इसी से एक जुड़ा हुआ मसला है खाली पदों का, जो हर एक्सीडेंट के बाद हम तमाम पत्रकार लिखते हैं जिसके बारे में, और फिर वो खाली पद वैसे ही रहते हैं, ट्रेन छुक छुक करके आगे बढ़ती रहती है, एक्सीडेंट होते रहते हैं। जिस समय ये हादसा हुआ उस समय जो आंकड़े बता रहे हैं कि रेलवे सुरक्षा से जुड़े करीब डेढ़ लाख से अधिक पद रिक्त हैं, टोटल तीन लाख के पद रिक्त हैं, जिसे विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने बाकायदा कहा भी, पब्लिक डोमेन में लेकर आए कि ये पद क्यों नहीं भर रहे आप? आप ट्रेनों पे ट्रेनें चला रहे हैं, मोदी जी हर बार हरी झंडी दिलाते हैं, लेकिन ये पद खाली के खाली पड़े हुए हैं।
जी भाषा बिल्कुल ठीक है। और अगर आप कुछ रेलवे एम्प्लॉय या उनके यूनियनों से बात करें तो वो काफ़ी टाइम से रेलवे को ये कह रहे हैं, लेकिन आजकल रेलवे में जैसे मुकुल जी ने बोला प्राइवेटाइजेशन है तो आउटसोर्सिंग की जा रही है बहुत सारी चीज़ों की, जिस वजह से पद जो है वो खाली पड़े हुए हैं और सुरक्षा के क्षेत्र में पद काफ़ी खाली पड़े हुए हैं। दूसरी बात मैं ये कहना चाह रही थी, सीपीआई के एक एमपी हैं जिन्होंने सवाल पूछा, आपने कवच की बात की, 0.01% ट्रेन पे कवच लागू है, ये रेल मंत्री ने लास्ट ईयर पार्लियामेंट में जवाब दिया है। साढ़े तीन सौ रुपए, तीन सौ करोड़ रुपए आप खर्च, खर्च कर चुके हैं, लेकिन कवच क्यों नहीं लगा?
जी।
आपकी प्रायोरिटी कहाँ जा रही है? वंदे भारत चमक धमक, उसकी भी आज देखिए कितनी शिकायतें आ रही हैं वंदे भारत की।
और एक बात और जो मुकुल दिखाई देती है, क्योंकि कुछ आंकड़े बहुत जरूरी हैं, तकरीबन 800 करोड़ से अधिक यात्री ट्रैवल करते हैं ट्रेन्स में, ट्रेनों के जरिए। और आप देखिए कि जो लोको पायलट की बात हो रही है, यह लोको पायलट चार दिन से बिना सोए यात्रा कर रहे थे, चार दिन से, जबकि नियम के हिसाब से अधिकतम दो दिन की जर्नी होती होनी चाहिए लोको पायलट की। इस पर कोई बात नहीं है। बताया जा रहा है कि सब सिग्नल, क्योंकि बहुत से कुछ अखबारों ने सारे दबाव के बावजूद खबरें छापी, बताया कि ग्रीन सिग्नल कैसे दिया गया, सिग्नल के फेलियर पे कहीं कोई बात नहीं है। इस बार वे लोग बालासोर जैसा ड्रामा नहीं कर पाए कि मुसलमान एंगल नहीं खोज पाए, तो यहाँ पर इस बार उन्होंने कहा कि लोको पायलट ही गड़बड़ था, सिग्नल गड़बड़ हो गया। तो ये जो पूरा का पूरा खेल चल रहा है, मुझे उस खेल से बहुत दिक्कत है कि रेल मंत्री के अलावा हर व्यक्ति जिम्मेदार है।
तो वही देखिए, बालासोर में तो क्योंकि तीन ट्रेनें भिड़ी थी तो उसमें एक बात बड़ी गंभीरता से हुई भी थी, पर उसकी भी जाँच जाँच कमेटियाँ बनती हैं, क्या जाँच आई ये नहीं पता चलता, अगला हादसा यहाँ मालगाड़ी भिड़ी है। हम यात्री ट्रेनों पर तो कुछ बात कर भी लेते हैं, लेकिन मालगाड़ी को लेकर हमारे कंसर्न बिल्कुल नहीं है, हम उस पर कोई बात नहीं कर पाते। तमाम मीडिया में भी मालगाड़ी की व्यवस्था किस तरह है, लोको पायलट आपने जिस तरह कहा कि दो दिन दो दिन में भी उनका एक रोटेशन होता है, ये नहीं कि दो दिन वो लगातार अड़तालीस घंटे चलाएँ, उसमें भी दस दस घंटे बारह बारह घंटे का होता है। लेकिन उस, क्योंकि मालगाड़ी जो है, कितना माल की ढुलाई होती है, ये भी एक देश की लाइफलाइन है यात्री गाड़ी के साथ साथ, तो उस पर भी ध्यान दिया जाना बहुत जरूरी है। और जहाँ तक आपने कहा रिक्त पदों की, मतलब रेलवे में और अतिरिक्त पद सृजित करने की जरूरत है, अभी वो रिक्त पद ही नहीं भर पाए। और एक तरफ बेरोजगारी कि किस तरह से भीषण है। यानी अगर कैसे कहते हैं गोदी मीडिया की भाई आप सबको सरकारी नौकरियाँ नहीं मिल सकती। अरे भाई जो रिक्त पद हैं उन्हें ही भर लो पहले, आगे की बात तो हम बाद में करेंगे। लेकिन इस सब पे ध्यान नहीं है, आप पकौड़ा बेचिए या फिर योग कीजिए।
या फिर आप मंत्री बन जाइए ताकि आपकी कोई ज़िम्मेदारी नहीं है।
बिल्कुल।
जी।
क्योंकि रेल एक्सीडेंट मुझे लगता है जिस तरह से हुआ और जो शिक्षा का एक्सीडेंट हुआ है, उसने बहुत क्लियर कर दिया है कि मोदी सरकार में कोई व्यक्ति जो उनका प्रिय है वो जिम्मेदार नहीं होगा, वह वैसे ही प्रोटेक्टेड रहेगा, उसके पास दरअसल सुरक्षा कवच मौजूद है। बाकी तमाम लोगों को हादसे में डालने के लिए या उनके पेपर लीक करने की गारंटी मोदी सरकार तीसरे चरण में दे रही है। तो एक बात बहुत साफ़ है कि कोई जिम्मेदार नहीं है, बस योग कीजिए और फील गुड कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। आप सबसे अपील है, देखिए, लाइक करिए, शेयर कीजिए India की बात और जुड़िए हमसे हर हफ़्ते। शुक्रिया।